आज हम जिन भक्तों की कथा कहने जा रहे हैं वह बड़ी दिव्य है और संपून कथा हास्च से परिपूर्ण है बिहार के एक छोटे से गाउं के डामन परिवार के अंतरगत भक्त दीनानाज जी का जनम हुआ और दीनानाज जी इतने सच्चे और सरल भक्त थे अपना अधिक से अधिक समय भगवान शंकर के मंदिर में व्यतीत करते थे और भगवान शंकर से इतना अधिक प्रेम था बार बार किसी न किसी बात पर भगवान शंकर को डाणते थे और भगवान गनेश जी के साथ तो इनका जगड़ा चलता ही रहता था उसका भी एक गहरा रहसे है आपको बताया जाएगा ब्रामन कुल में इनका जनम हुआ बच्पन से परमात्मा की भक्ती का इनको विशेश चाव था शुरुवात में तो शादी का विचार बिलकुल नहीं था पर माता पिता की आग्या मानकर इन्होंने शादी करना स्विकार कर लिया अब उमा नाम की एक सुशील और सुन्दर कन्या के साथ इनका विभा हुआ उमा भी बड़ी सादी और सच्ची परमात्मा की सेविका थी जब दोनों को एक दूसरे का साथ मिला तो दोनों की भक्ती और प्रबल हो गई शादी के प्रथम दिवस ही दीनानाजी ने अपनी धरम पत्नी से कहा उमा तुम्हें पता है मेरा मन तो शादी का था ही नहीं पर मेरे माता पिता की आज्या मान कर मैंने विभा का प्रस्ताव मंजूर किया है क्योंकि मेरा मन तो शुरुआत से ही परमात्मा के श्री चरणों से युक्त था इसलिए मुझे संसार के कारेों के प्रती कोई मो है यह नहीं मैं तुम्हारा पालन पोशन कभी सईसे नहीं कर पाऊंगा हाँ पर एक बात अवश्य है तुम मुझे जो भी कारे कहोगी मैं परमात्मा से निवेदन कर दूँगा परमात्मा तुम्हे कभी निराश नहीं करेंगे इससे अधिक तुम मुझे कोई उमीद नहीं रखना उमावी सच्ची धरम निष्ट धरम पत्नी थी उसने अपने पती की आग्या को स्विकार कर लिया दिन व्यतीत होने लगे अब दीनानाच जी का तो नियम था उमा को किसी चीज की आवश्यक्ता पड़ती वह अगर पतीदेव से कहती घर में इन सामानों की आवश्यक्ता है तब दीनानाच जी बोलते मुझे कागच पर लिख कर दे दो और वह कागच जाकर दीनानाच जी भगवान शंकर के नजदीक रखतेते और उनसे कहते आज घर में इन चीजों की आवश्यक्ता है भेश देना अब जैसे ही दीनानाच ऐसे बोलते भगवान भी उनकी आग्या सुईकार कर लेते किसी ना किसी रूप में कागच में लिखी सारी वस्तों को दीनानाच जी के घर पे पहुचा देते थे इस प्रकार दीनानाच जी का विश्वास परमात्मा की और बढ़ता ही गया अब सारा दिन भगवान शंकर की सेवा करें मंदिर में जितने भी लोग आए वह दीनानाच जी को भगज जी के नाम से बुलाते थे अब दीनानाच जी का ये ब्रामन देवता हम यह परसाद लेकर आये हैं इनका भोग लगा दो तो आश्चरजनक गटना गटती जब दीनानाच जी भोग भगवान शंकर के आगे रखते तो भगवान शंकर तो उसमें से कुछ लेते नहीं थे पर जैसे ही जो परसाद गणेश जी के आगे रखा जाता था वह गायब हो जाता था अब दीनानाच जी हैरान होकर कहते यह अजीब है मैं परसाद रखता हूँ और खा जाते है हमें कुछ मिलता नहीं खाने को पहले ही परिशानी होती है और भक्त लोग भी इतने घटित होने वाली थी धीरे धीरे दीनानाच जी की पुत्री बड़ी होने लगी आज जैसे ही दीनानाच जी घर पहुचे दीनानाच की धरम पत्नी ने कहा हमारी पुत्री के विवा का प्रस्ताव आया है अब आपको कुछ सोचना पड़ेगा भगत जी ने कहा इसमें सोचने की क्या वशकता है वह भगवान शेव की कन्या है भगवान शेव स्वयम संभाल करेंगे अब उमा जी समझ गई कि मेरे पतीदेव तो कुछ करने वाले है नहीं तो उसने अपनी कोशिश की गाउं के नजदीक एक अन्य गाउं था उस गाउं में एक संपन परिवार के साथ अपनी पुत्री का विभा निश्चित कर दिया अब समय आने लगा पुत्री के विभा का सर्फ दो दिन बचे थे उमा ने कहा भगत जी दो दिन बाद आपकी पुत्री का विभा है और अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं हुई है मैं आपको इतने दिनों से सचेत करती आ रही हूँ कि पुत्री का विभा है कुछ तो सामाने खटा करलो, कुछ थोड़ा बहुत पैसा तो करजे पे लेलो आपको लोग दे भी देंगे पर आप मानते ही नहीं हो तब दिनानाज जी ने थोड़ा दुष्ट होकर कहा मैंने तुम्हें कहा था ना, मुझे किसी से पैसा मांगना पसंद नहीं है मैं परमात्रा के आशिर्त हूँ और मैं अपने भगवान शिव से जिद करके सब कुछ मांग सकता हूँ संपूर्ण जीवन में तुमने देखा है न तुमने जो जो कागच पर मुझे लिख कर दिया है मैंने भगवान के श्री चरणों में वह निवेदित किया है और भगवान शंकर ने हमारी सारी मनों कामना पूरण की है तो अब आकर क्यों चिंता करती हो अभी भी तुमें जिस चीज की आवशकता है मुझे लिख कर दो भगवान शंकर स्वयम पूरण करेंगे तुमार होते हुए कहने लगी अरे खाने पीने की चीजों की बात अलग है वह तो कोई भी दे जाता है पर इस समय कर्ण्या के विवा के लिए दहच की आवशकता है उसमें सोना भी लगेगा वस्तर भी लगेगे अन्य प्रदार्थों की आवशकता पड़ेगी कौन दे कर जाएगा भगवान शंकर जी सदा मेरे साथ है फिर क्यों चिन्ता करती हो तुम मुझे कागच पर लिख कर दे दो अब उमा ने भी डुश्ट होकर कागच पे दहच का सारा सामा लिख कर दे दिया वैसे तो एक कागच बनता था आज आठ कागच बन कर तयार हो गए वह कागज की लिष्ट बनाकर दिननाथ को देते हुए कहा जाओ भगवान शंकर अगर सच्चे हैं तो देखती हूँ तुमारी इच्छा कैसे पूरण करते हैं भगज जी तो मस्त भाव से भगवान के भजन गाते हुए शंकर भगवान के मंदिर में पहुँचे वह कागज की लिष्ट भगवान शंकर के लिंग के नजदीक रखती और ब्रात्मा करते हुए कहने लगे भगवान मैंने तो आपके उपर सदा सच्चे मन से यकीन किया है आपके प्रती मेरी निष्ठा भी सच्ची है मेरा विश्वास भी सच्चा है दो दिन बाद मेरे कन्या का विभा है वह कन्या का विभा तभी संपन हो पाएगा जब आप मेरे साथ चलेंगे और मेरी इस्त्री को तो वैसे तो बहुत यकीन है आपके उपर पर आज उसे आव कागज उन्होंने भगवान शंकर के नजदीक रग दिये और अपनी सेवा में व्यस्त हो गए दिनानाज जी तो यहाँ पर भगवान शंकर की सेवा में व्यस्त हो गए उधर एक संपन सेट दिनानाज जी के घर पहुँचे और आवाज लगा कर कहने लगे अरे दीनानाज जी का घर यही है भगत जी की धरम पत्नी उमा बहार आकर कहने लगी हाँ यही है दीनानाज जी का घर आप कहिए किन से मिलना है तब है सेट कहने लगा आज प्रातय काल दीनानाज जी मेरे घर आये थे उन्होंने कहा उनकी कन्या का विवा है उन्हें पैसों की आवशक्ता है अब मैं तो भगत जी को वजपन से जानता हूँ भगत जी की जो कन्या है वह मेरी कन्या है उनका सारा समय तो भगवान शंकर की सेवा में जाता है तो मेरे मन की इच्छा थी मुझे तो कोई कन्या है नहीं तोनब मैं इस कन्या का विभा कराऊं। इसलिए आपने जित्ते सामान की लिष्ट उनको बना कर दी थी वैं सारा सामान मैं लेकर आया हूं। सेट की बात सुनकर उमा हैरान हो गई। सेट जी इतना सामान देकर जा रहे हैं और किस प्रकार कोई किस की मदद कर सकता है। सामान उमा ने लिख कर दिया था उससे दुगना सामान वह सेट जी दीनानाजी के घर पर छोड़ कर गए। अब उमा कहने लगी मैंने तो इस गाव में आपको पहली बार देखा है आप कहां रहते हो। तब सेट जी कहने लगे मैं तो दीनानाजी से मिलता रहता हूँ आप चिंता न करें आप तो अपनी पुत्री का विवा बड़े अच्छे तरीके से कराईगा आपके पुत्री के विवा में कोई भी कमी नहीं आएगी परमात्मा भला करेंगे और ऐसा कहकर वह सेट जी तो चल किसी से करजा लिया है तुम्हें भगवान के उपर यकीन नहीं है मैंने तुम्हें कहा था भगवान शंकर को परात्मा करेंगे उसके पस्चाद भी तुमने लोगों से सामान मांगा है भगत जी की बातें सुनकर उमा कहने लगी मैंने किसी से सामान नहीं मांगा है यह तो आज सुबह एक सेट जी आये थे वह कहकर गए कि आप उनसे मिलने गए थे आपने सारे कागज उनको दिखा कर कहा इतने सामान की आवशक्ता है पर वह सेट जी बड़े दयालू थे जितना आपने सामान लिखकर दिया है न उससे दुगना सामान दे कर गए है जब उमा की यह बाते भक्त दीनानात जी ने सुनी तो समझ गए वह सेट और कोई नहीं भगवान शंकर स्वयम आकर मेरी पुत्री के विवा के लिए यह कर्ण्यादान का सामान दे कर गए है अपनी पत्नी की बातें सुनकर उनके आखों में आसु आ गए और रोते हुए कहने लगे मैंने तुम्हें कहा धाना परमात्मा हमारे साथ है वह कभी हमारे जीवन में कोई कमी नहीं रखते है उसके उपरांत भी तुम आज सुबह नाराज होने लगी मेरे भगवान शेव पर देखा कितना सामान दे कर गए है अब एक बात सुन लो उनकर जब तक भगवान शंकर मेरी प वह कहने लगी भगवान शंकर कैसे चल सकते हैं वह तो किरपा करके चले गए है न अब तुम जित छोड़ो दो दिन बाद हमारी पुत्री का विवा है किरप्या तुम यह बखिडा खडा मत करो अब भगज जी तो अपनी बात पर अठल थे वह कहने लगे जब तक भगवान शंकर स्वयम ना चलेंगे मैं बिलकुल नहीं चलूँगा और पूछने लगे तुमने सारे शहर को तो न्योता दे दिया है तुम मंदिर में गई हो भगवान शंकर को निमंतर देने तब उमा भी प्रेम से डाटते हुए कहने लगी सारा दिन तो तुम बैठे रहते हो तु बिलकुल नहीं कहना है क्योंकि वह इस प्रकार खाते हैं अपना प्रसादी गायब कर देते हैं मेरे लिए मंदिर में कुछ खाने को बचता ही नहीं अपने पतीदेव की बातें सुन उमा मुस्करा कर कहने लगी आप चिंता न करें रात्री विश्राम करें अब दो दिन बा दिननाच जी भगवान शंकर के मंदिर में चले गए जिस प्रकार जाते थे और सेवा करके आ गए तीसरा दिन आया पुत्री के विभा का कार्य था भगजी तयार होकर पुन्हें मंदिर की और जाने लगे धरम पत्नी ने कहा कहा जा रहे हो कहा मैं अपना नियम नहीं छोड सकता हो दर्शन करने जा रहा हो धरम पत्नी ने कहा जल्दी आयेगा हमें अपनी पुत्री को लेकर दूसरे गाउं चलना है कहीं देर ना हो जाए दिननाच जी कहने लगे मैंने तुम से कहा था न चब तक भगवान शंकर इस विवाह में नहीं चलेंगे मैं तुम्हारे तो पुत्री का विवाह है भगवान शंकर और किर्पा क्या करेंगे आपको दहच का धन देकर गए ना उसके पस्चाद भी और किस चीज की आवशकता है पर भगत जी मानने को तियार नहीं थे वह कहने लगे यह कर्ण्या भगवान शंकर की ही है जब तक वह नहीं चलेंग मैं नहीं चलूँगा भगत जी इस प्रकार जित करके भगवान शंकर के मंदिर में आ गए और बैठ गए अपना ध्यान करने समय बीतने लगा वहाँ पर घर वाले इंतजार कर रहे हैं जल्दी से वापस आए और इधर वगज जाने को तयार ही नहीं अब कहते हैं न जब भ भगत का प्रेम इतना निश्ठावान हो तो भगवान को चिन्ता हो जाती है और भगत अगर दीनानाज जी के तरह बड़ा सरल हो तो उसकी चिन्ता अधिक हो जाती है यहां से कथा एक नया मूढ लेती है दीनानाज जी तो बैट कर भगवान शंकर की भुजा करने लगे अजीब भक्त है, भक्ती जी ने जो जो मुझे देने को कहा था, वै तो मैं घर पहुँचा कर आया, अब इसे किस चीज की आवश्यक्ता है, तभी उस मंदिर में एक आवाज हुई, वह आवाज थी भगवान शंकर की मूर्ती से, वह कहने लगी अरे भगज जी जाओ अपनी क कन्या का विभा कराके आओ, दिनानाच जी ने इधर उदर देखा, उन्हें कुछ समझ ही नहीं आया, पूछने लगे कहां से आवाज आ रही है, भगवान शंकर ने कहा, हम बात कर रहे हैं, तुम जाओ भगज जी अपनी कन्या का विभा कराके आओ, दिनानाच जी कहने और आप मेरी हर जित पूरण करते हो, आपको जब पता है मैं आपके बिना नहीं जा सकता हूँ, तो मैं विवा में कैसे जाओंगा, आप चलोगे तो मैं आपके साथ चलने को तैयार हूँ। भागवान शंकर ने कहा, जितना हमें करना था हम कर चुके हैं। जिराना जी कहने लगे इसका मतलब आपने पैसा दे दिया और काम हो गया, अब मैं भी आपके पास रो जाओं, सब जल चड़ा कर चला जाओं, इतना ही काफी है, बैठने की आवश्यक्ता नहीं है, आपसे प्रेम करने की आवश्यक्ता नहीं है। भगवान शंकर कहने लगे ऐसी बात नहीं है, तुम जाओ अपनी कन्या का विभा करा करा के आओ, भगजी कहने लगे आपको चलना ही पड़ेगा मेरे साथ, मैं नहीं जाओंगा आपके बिना। भगवान शंकर विचार करने लगे शादी में कैसे चला जा सकता है। भगवान शंकर को विचार मगन देख, माता पार्वती ने पूछा, भगवन क्या चिंतन चल रहा है। भगवान ने कहा, मेरा भक्त मुझसे जिद कर रहा है, कि आपको कन्या के विभा में चलना ही पड़ेगा, तो मैं सोच रहा हूँ, कैसे जाओं। इसी बीच भगवान जी बोल पड़े, सोचना क्या है, कल सेट बनकर धन दे कर गए थे ना घर पे, वह सेट बन जाओ, मैं अपनी धरम पत्नी को कह दूँगा, सेट जी को शादी पर लेकर आया हूँ, भगवान शिव जी को भक्त का सुजाओ, पसंद आ गया, अब भगवा शंकर और माता पार्वती तैयार हुए, भक्त जी फिर कहने लगे, मैंने आपको पहले ही कहा था, गणेश जी को नहीं लेकर चलना है, तो गणेश जी नहीं चलेंगे, अब गणेश जी ने आवाज सुन ली भक्त जी की, कहने लगे मैं तो अवश्य चलूँगा, मेरे बिन गणेश जी चलेंगे तो मैं नहीं चलूँगा, भगवान शंकर विचार करने लगे, एक तरफ भगत, एक तरफ पुत्र, क्या किया जाए, तब भगवान शंकर ने युक्ति निकाली, भक्त को समझाते वे कहने लगे, अरे भगत जी, तुम तो ब्रामन परिवार के हो, पहले तो मानने को तयार नहीं हुए, पर भगत जी ने एक शर्त रख दी, कहा गणेश जी चलेंगे तो एक शर्त है, यह बिना पूछे कुछ भी नहीं खाएंगे, वहाँ पे शादी पे सामान कम होगा, तो दिक्कत हो सकती है, मैं जितना इने खाने के लिए दूँगा, य उतना ही खाएंगे, अब गणेश जी ने मुस्कराते हुए, भगत जी की शर्त स्विकार कर ली, क्योंकि मन बड़ा सच्चा था, जिसका मन सच्चा होता है न, परमात्मा उसके साथ होता है, अब भगत जी तयार थे, भगवान गणेश जी तयार हुए, भगवान शंकर जी तयार थे, माता पार्वती के साथ निकलने वाले थे, नंदी उठकर खड़े हो गए, भगवान मेरे बिना कैसे जाओगे, अब नंदी जी की वावाज सुनकर और जितने गण थे, वह भी तयार हो गए, भगवान शंकर कहने लगे, भगत जी मंडली तो बहुत बड़ी हो ग अब इस प्रकार बात चल रही थी, तब नंदी और अन्य गण कहने लगे हम भी चलेंगे, तब भगवान शंकर ने अपने गणों से कहा, आप सबने तो मेरी शादी में समलित होकर आनंद लिया था ना, यह भगत की बेटी की शादी है, वहाँ पे इतनी भीड कैसे चल अभी मंदर की एक सीड़ी उद्रे ही थे, कि भगत जी ने रोक कर कहा, अरे भगवन ऐसे कैसे चलोगे, भगवान शंकर ने कहा अब क्या हुआ, कहा गले में यह साप, लोग कहेंगे सेट बनकर आये हैं और गले में साप, आपने मुझे पहले ही शर्त दी है, कि मुझे किसी बताना नहीं है, कि आप भगवान शंकर हैं, अब अगर आपके गले में यह साप रहेगा, तो लोग पहचान जाएंगे, और साप के बाद जब उनका ध्यान गंगा की और गया, तो मस्तक से तो गंगा का जल बहरा था, भक्ति जी ने कहा, यहां तो इन्हें छुपाईए, यहां तो इन्हें यहां छोड़ कर चलिए, तब शेशनाग जी जो भगवान शंकर की गले में थे, तब भक्ति जी की बात सुनकर, रुष्ट होकर शेशनाग जी कहने लगे, मुझे क्यों छोड़ कर चलेंगे, मैं तो चलूँगा, भक्ति जी ने कहा, ऐसे कैसे चलोगे, देखा है अपना वेश, लोग डर जाएंगे शादी में, आपको देखकर, अब शेश जी ने कहा, अभी तो तुम्हारी बहुत चल रही है, बाद में जब मंदिर में आओगे न, तब तुम्हारी खबर ली जाएगी, भगवान शंकर से जित करके कहने लगे, भगवान इसे सोने का हार बन जाता हूं, और ऐसा कहकर, भगवान शेश नाग सोने का हार बनकर, भगवान शंकर के गले में स्थापित हो गए, और जितने छोटे-छोटे साप थे, वह भगवान शंकर का आबूशन बन गए, अब भगवान शंकर जी चलने लगे, अगोन गंगा जी बह र लगी मैं भगवान शंकर के आगे चलूँगी जिससे की किसी को आभ하स लही नहीं होगा कि मस्तक से पानी बहरा है अब साअरी तैयारी हो गई भगवान शंकर जी सेट के बेश में अर्ग को भगवान जी तो छोटे पांच वर्ष के बालक के रूप में अब गणेश जी का हाथ भगज जी ने अपने हाथ से पकड़ लिया और थोड़ा प्रेम से कहने लगे तुम्हें बिना पूछे कुछ नहीं घाना है भगवान शंकर ने यह बात मान ली थी इसलिए तुम्हें वह चादी की तैयारियां चल रही थी भगज जी को देखकर उनकी धरम पत्नी उमा पूछने लगी होकर आये मंदिर से भगवान शंकर जी आ गए अभी भगज जी कुछ जवाब दे नहीं वाले थे भगवान शंकर ने इशारा कर दिया मैंने तुम्हें पहले ही कहा था अगर क इसे कुछ बताओगे मेरे बारे में तो मैं अद्रिश्य हो जाओंगा भगवान शंकर का इशारा समझ भगत जी चुप हो गए और कहने लगे भगवान शंकर तो नहीं आये पर उस मंदर के मालिक हैं सेट जी हैं यह हमारे साथ आये हैं उन सेट जी को देखकर उमा तो अतनी है यह भी हमारे साथ चल रही है और छोटे बालक की और इशारा करके कहा यह भी हमारे साथ चल रहे हैं पर इनका ध्यान रखना पड़ेगा यह बिना पूछे बहुत कुछ खा लेते हैं पुमा जी ने कहा शादी का महौल है छोटा बच्चा है यह तो अवश्य खाए भगवान शंकर जिसकी बरात में शामिल हो उस बरात का तो कहना ही क्या भगवान शंकर के गण म्रदंग बजा रहे थे दोलक बजा रहे थे बड़ा ही सुन्दर द्रश्य था अब गाते बजाते सब लोग उस गाओं में आ गए जहां पर भक्त जी की कन्या का विभा था भक्त जी ने भगवान शंकर को उठाया और कहने लगे यह पुन्यकार्य आपको ही करना है कितना सुन्दर द्रश्य रहा होगा बिहार के उस गाओं का जहां पर भगवान शंकर स्वयम सेड़ जी के रूप में आए और कन्यादान का पुन्या में कार्य किया भक्त जी भगवान शंकर को लेकर कन्या के नजदी का आए कहते हैं भगवान शंकर और माता पार्वती ने अपने हाथों से कन्यादान किया और जिस इस्थान पर कन्यादान किया गया वह पत्थर अभी तक बिहार के गाओं में स्थापित है वहाँ पे एक मंदिर बनाया ग कन्या का विभा सुख से संपन हुआ अब भगवान जिस विभा में उपस्तित रहेंगे वहां तो कोई विगिन आही नहीं सकता है सुख से विभा संपन हुआ सब लौट कर अपने घर आए अब जैसे ही मारग में शिव मंदिर पड़ा भगत जी को देखकर भगवान शंकर कहन लगे भगवन यह सब आपके ही लीला है आप नहीं यह सारा कार्य पूरण किया है और ऐसा कहकर भगवान शंकर के नजदीग बैठकर भगत जी रोने लगे भगत जी की धरमपतनी पूशने लगी क्या हुआ इतना जोड से क्यो रो रहे हैं भगत जी कुछ कहने ही वाले थे इतने में भगवान शंकर ने मस्तक पर हाथ रख दिया कहा शान्त हो जाओ भक्त जी समझ गए कुछ बताना नहीं है और भक्तानी को कहकर गए मैं सेड़ जी को मंदिर की और छोड़ कर आता हूं तुम घर चलो ऐसा कहकर अन्य महमान तो घर की और आ गए भगवान शंकर गणेश जी माता पार्वती को लेकर भक्त जी मंदिर में आये मंदिर में आकर उन्य भगवान शंकर अपने रोपों में स्थापित हो गए पर भगत जी का रोते हुए बुरा हाल हो गया कहने लगे भगवन जो दर्शन आपने दिया भगत जी की इस्थिति नियंत्रन से भार थी भगत जी इस प्रकार रोने लगे भगवान शंकर पुनहे प्रकट होए प्रकट होकर उसके मस्तक पर हाथ रखा जब भगवान शंकर ने भगत के मस्तक पर हाथ रखा तो भगवान शंकर के हाथों से कुछ जलकी बूंदे गिरी वह जलकी बूंदे जिस स्थान पर गिरी है बिहार में उसका भी एक मंदर स्थापित है जिसे शेव नीर मंदिर के נाम से जाना जाता है वह इतना पुण्य में मंदिर है कहते हैं भक्त उहाँ पर अपनी प्राथ्णाय करते हैं और उनकी मन की समस्त मनों काम नैं पूरण हो जाती है भक्त जी इस प्रकार रोकर अपने घर पुन्ह लौट आए उमा ने कहा सब कुछ ठीक था आपका मन बेचैन क्यों है अब तो कन्या का विभा सुक्से हो चुका है वह कहने लगे तुम्हें पता है वह सेट जी कौन थे उमा कहने लगी वह सेट कौन थे आपके मित्र थे न और उस मंदर के मालिक थे दिनानाज जी रोते हुए कहने लगे अरे वह सेट नहीं भगवान शंकर थे जिन्होंने अपने हाथों से मेरे कन्या का विभा किया था तुम पहचान न सकी उनको उमा कहने लगी आपने बताया क्यों नहीं कहा अगर मैं तुम्हें बता देता तो भगवान शंकर अद्रिश्य हो जाते फिर मुझे उनका दर्शन न मिलता उमा जित करने लगी अब तो मुझे भी उनका दर्शन करना है दूसरे दिन प्रातयकाल वै अपनी धरम पत्नी को लेकर भगवान शंकर के मंदिर में आए और प्रातना कर कहने लगे भगवन इसे भी दर्शन दो इसने संपून जीवन मुझे सक्चे मन से साथ दिया है इसकी करतवे निष्ठा से ही मैं आपकी भगती कर सका हूँ इसे भ इतना दर्शन दे खिरतार्थ करो भगवान शंकर ने पुनहै प्रातना सुनी प्रकट हुए दोनों पती पत्नी को दर्शन मिला दर्शन कर वह दोनों भक्त निहाल हो गए तो कितना पावन प्रसंग है न यह है कि भक्त जब भगवान को सच्चे मन से पुकारता है तो भग को छोड़ दिया जाएगा तो जो परमात्मा करते हैं वो दुनिया से अलग हो जाता है देखिए किस प्रकार भगवान शंकर ने स्वयम आकर उस कन्या का कन्यादान किया और वह इस्थान अभी तक बिहार में कायम है और जब भगवान शंकर ने आश्रवाद दिया भक्त को उ ऐसे स्थान पर वह जल गिरा वहाँ पर भी मंदर कायम है तो भगवान अपने भक्तों की पुकार सुनते हैं पुकार सच्ची हो तो परमात्मा स्वयम चल कर आ जाता है तो ऐसे भक्त वसल भगवान जो भक्तों पर तुरंत राजी हो जाते हैं जिने भोले नात कहा जाता है जिन्हें आश्युतोश कहा जाता है, जिन्हें शंकर कहा जाता है, जिन्हें भगवान शिव कहा जाता है, उनके पावन श्री चर्णों में हमारा बारंबात प्रणाम है।